So hello everyone, this is Priyanshu, मैं सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर हमारे YouTube channel BookYourSeatNow पे। तो आज हम बात करने वाले हैं कुछ स्टेट्स के बारे में जिसके बारे में एक फर्दर अपडेट्स आए हैं हमारे। अगर मैं बात करता हूँ, सबसे पहले हम कर्नाटका स्टेट के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, क्योंकि वहाँ का भी आपके NEET-PG 2023 का रजिस्ट्रेशन ओपन हो गया है, जो कि मोस्ट डिमांडेड स्टेट है, क्योंकि उसको एक एजुकेशन हब कहा जाता है, not only in medical field but also in engineering field. सबसे ज़्यादा मेडिकल कॉलेजेस आपको कर्नाटका स्टेट में मिल जाते हैं और कम से कम रैंक वाले स्टूडेंट्स को वहाँ पर टॉप मेडिकल ब्रांचेस मिल जाती हैं, क्लिनिकल ब्रांचेस मिल जाती हैं, चाहे वो डर्मा हो, मेडिसिन हो, रेडियो हो या उपगाइनी हो, वो वहाँ पर आपको ईजिली ऑप्ट होते हुए दिखाई देती है। इसके पीछे का क्या रीज़न है वो उसमें सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ, तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है आप सभी के लिए। साथ ही साथ मैं यूपी उत्तर प्रदेश के बारे में भी बात करने वाला हूँ, क्योंकि वहाँ पर भी फीस स्ट्रक्चर एक पब्लिश किया गया जो कि ऑफिशियल है। आपको सारी चीज़ें वो डिटेल में बताऊंगा क्या वो चीज़ें हैं जहाँ पर उत्तर प्रदेश की ऐसे कोई फर्दर अपडेट्स नहीं आए, लेकिन फिर ये अपडेट कहाँ से आ गया कि फीस स्ट्रक्चर का, वो पीडीएफ भी मैं Telegram Channel पे अपने शेयर कर दूंगा, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर लीजिएगा, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ये सारी चीज़ें और साथ ही साथ में एक MP स्टेट का एक एफिडेविट जिसकी वजह से स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं कि वो एफिडेविट क्या है, वो कैसा, क्या उसका फॉर्मेट रहने वाला है, उसके बारे में भी हम मैं बात करूंगा। तो वो मैं सारी चीज़ें इस वीडियो में जितने भी डाउट्स हैं आपके स्टेट काउंसलिंग से रिलेटेड वो आपके इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है आप सभी के लिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, जो कोई भी हमारे चैनल पर नया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी informative videos updates regarding NEET-PG 2023 आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे। साथ ही साथ अगर आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ उसे ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी अब फर्दर अपडेट्स आ रही हैं, चाहे वो किसी भी स्टेट्स की हो, फीस स्ट्रक्चर से रिलेटेड हो, ब्राउचर से रिलेटेड हो, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस से रिलेटेड हो, वो सारी पीडीएफ्स आपको हमारे चैनल पे मिलेगी। एक प्रॉपर सारी चीज़ें आपको हमारे चैनल पे मिलेगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दिया है, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर लीजिएगा सारी चीज़ें, चाहे वो किया का कर्नाटका स्टेट्स का फॉर्म हो या फिर मध्य प्रदेश का फॉर्म हो या कोई भी फर्दर जितने भी आपके अभी तक फॉर्म्स आ चुके हैं, सारी चीज़ें, सारे प्रोसीजर, हर चीज़ आपको डिटेल में मैंने उस Telegram Channel पे पोस्ट की रखी है, जाके आप चेकआउट कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी के लिए। बाकी आप अगर हमारे थ्रू अपनी काउंसलिंग करवाना चाहते हैं, पेड सर्विसेज हमारी लेना चाहते हैं तो अवेल कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया रखा है, आप जाके चेकआउट कर लीजिए, हमसे टेक्स्ट करिए। एक नॉर्मल फीस है वो आपको पे करनी पड़ेगी, उसके बाद हमारे काउंसलर एक्सपर्ट्स आपको गो थ्रू करेंगे, कॉल करेंगे और जो भी आपकी चीज़ें हैं सारी चीज़ें आपको बताई जाएगी, समझाई जाएगी और कैसे क्या आपको प्रोसीड करना है, कौन सा ब्रांच आपके लिए बेस्ट रहेगा, आपके रैंक के हिसाब से क्या बजट रहेगा, वो सारी चीज़ें आपको बताई जाएगी, कैसे क्या हर चीज़ करनी है, चाहे वो किसी भी स्टेट के हो या कोई भी कॉलेज, टॉप कॉलेज आपको कैसे क्या प्रोवाइड होगा, not only in government but also private deemed, सब में हम आपकी पूरी सहायता करेंगे जब तक आपको सीट आपकी नहीं मिल जाती।
तो खैर, हमारा जो मेन टॉपिक है हम उस पर कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कर्नाटका स्टेट के बारे में। इसकी जस्ट नोटिफिकेशन, आज ही नोटिफिकेशन रिलीज़ की गई है कल। जैसे कि आपको मालूम हुआ शाम को ये नोटिफिकेशन आ गई थी और आज से इसका रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है। ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई से इसका रजिस्ट्रेशन ओपन हो गया है, मतलब आज से ग्यारह बजे के बाद से ये रजिस्ट्रेशन ओपन हो गया है। हालांकि कर्नाटका आपका ओपन स्टेट है, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं उनकी स्टेट काउंसलिंग में, जिसमें आपकी प्राइवेट सीट्स रहती हैं, साथ ही साथ आपकी उनकी अदर्स कोटास की प्लस एनआरआई कोटा की सीट के लिए भी वो एलिजिबल होते हैं पार्टिसिपेट करने के लिए। जैसे कि कर्नाटका ओपन स्टेट है, वहाँ पर तीन तरीके की फ़ीस आपसे ली जाती है, cat A, cat B, cat C. Cat A की बात करते हैं तो उसमें आपके कर्नाटका स्टेट के डोमिसाइल के स्टूडेंट ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या जिन्होंने एमबीबीएस कर्नाटका स्टेट से किया है वो उनकी government plus semi government seats के लिए एलिजिबल होते हैं, वो कैट ए के बीच में आती है। कैट बी की अगर मैं बात करता हूँ तो कैट बी में आपकी मैनेजमेंट सीट्स आती हैं जो कि प्राइवेट सीट्स होती हैं, जिनकी फ़ीस आपकी अराउंड साढ़े ग्यारह लाख के अराउंड होती है। वो कैट बी में आती है, जिसमें ऑल ओवर स्टेट के स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं उनकी स्टेट काउंसिल में कैट बी की सीट के लिए। और कैट सी जो होती है वो अदर्स कोटास होती है, लाइक एनआरआई या अदर कोटा, जिसमें आपकी फ़ीस बहुत हाई होती है, अराउंड फिफ्टी फाइव लैक्स के अराउंड पर ईयर, फिफ्टी फाइव लैक्स सिक्सटी लैक्स के अराउंड पर ईयर फीस रहती है। लेकिन ये फ़ीस भी आपकी आखिरी टाइम में नेगोशिएट की जाती है कॉलेज की तरफ से और आपको कम बजट में आपको ये सीट्स मिल जाती है। ऐसी कोई फर्दर सीट्स के लिए अगर आपको एडमिशन लेना हो जिसमें नेगोशिएशन अवेलेबल हो, वो आप उसके लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम आपको प्रोसेस बताएंगे कैसे क्या गो थ्रू करना है और आपको नेगोशिएट करके टॉप मेडिकल ब्रांचेस, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में कहा है, यहाँ पर आपको ईजिली ऑप्ट होते हुए दिखाई देती है अगर आपके बजट का कोई इशू नहीं होता है तो। खैर, जो आपकी कर्नाटका स्टेट है उसका रजिस्ट्रेशन आज से खुल गया हुआ है और वो थर्टी थर्टीन्थ ऑफ जुलाई तक आपका रजिस्ट्रेशन रात के बारह बजे तक चलेगा। तो जिससे पहले आपको अपने पेमेंट और रजिस्ट्रेशन करके रखना है। थर्टी फर्स्ट आखिरी डेट है पेमेंट की, पेमेंट आपको कर देना, रजिस्ट्रेशन उससे पहले करना। और एक चीज़ मैं और बता दूंगा आपको, जो भी एलिजिबल स्टूडेंट्स हैं वो तुरंत के तुरंत इससे रजिस्टर कर लीजिए, क्योंकि सेकेंड राउंड में ये रजिस्ट्रेशन ओपन नहीं होता है। जो रजिस्ट्रेशन बच्चों ने पहले किया रखा रहता है, फर्स्ट राउंड में किया रखा है, वही बच्चे एलिजिबल होते हैं आपके सेकेंड राउंड के लिए। कोई फर्दर रजिस्ट्रेशन पोर्टल नहीं खुलता उन सेकेंड राउंड के लिए। तो मेक श्योर करिए कि आप रजिस्ट्रेशन जरूर कर लीजिए, क्योंकि ओपन स्टेट्स है और अच्छी अच्छी ब्रांचेस भी अवेलेबल हैं, अच्छे अच्छे टॉप मेडिकल कॉलेजेस भी अवेलेबल हैं यहाँ पर आपको। और आपको सेकेंड राउंड में आपको चांसेस नहीं मिलते कि आपको सीट सॉरी रजिस्ट्रेशन फिर से ओपन होते हुए दिखाई दे। तो रजिस्ट्रेशन जरूर कर लीजिएगा और ओपन स्टेट है, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। बाकी इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है कि किया dot K A R dot N I C dot in पर रजिस्ट्रेशन आपका होगा। मैंने ये पीडीएफ जो है इसकी रजिस्ट्रेशन की वो अपने Telegram Channel पर डाल दिया, वहाँ से जाके चेकआउट कर लीजिएगा सारी इन्फॉर्मेशन। साथ ही साथ अगर मैं यूपी की बात करता हूँ, जैसे कि मैंने बताया एक ऑफिशियल फीस स्ट्रक्चर पब्लिश हुआ है, मैं उस फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करता हूँ।
कैरियर मेडिकल कॉलेज जो है आपका लखनऊ में सिचुएटेड है आपका, जो कि माइनॉरिटी कॉलेज है, उसका ऑफिशियल फीस स्ट्रक्चर पब्लिश किया गया है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, कैरियर मेडिकल कॉलेज की। वो मैं फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करता हूँ क्योंकि अगर ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट पर पब्लिश किया गया तो जाहिर सी बात है ये ऑफिशियल फीस स्ट्रक्चर है आपका उस मेडिकल कॉलेज का जो कि कैरियर मेडिकल कॉलेज है। फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करता हूँ तो मैं आपकी जनरल मेडिसिन, ऑर्थोपेडिक्स, ओबगाइनी, इसकी जो फीस स्ट्रक्चर है वो आपका thirty nine lakh ninety thousand per year fees आपसे ली जा रही है, जिसमें जनरल मेडिसिन की फोर सीट्स हैं, ऑर्थोपेडिक्स की फोर सीट्स हैं, ओबगाइनी की टू सीट्स अवेलेबल है। रेडियो डायग्नोसिस और आपका सॉरी रेडियो डायग्नोसिस की भी सेम फीस आपसे ली जा रही है, जिसमें टू सीट्स अवेलेबल है, thirty nine lakh ninety thousand आपसे फीस ली जा रही है। डर्मा की अगर मैं बात करता हूँ तो टू सीट्स अवेलेबल है, जिसमें thirty eight lakh ninety thousand आपसे फीस ली जा रही है। वहीं पर अगर नेक्स्ट जो हमारी ब्रांच आती है वो आपकी जनरल सर्जरी आती है, उसमें thirty four lakh ninety thousand fees आपसे ली जा रही है। साइकेट्री की थ्री सीट्स अवेलेबल है, जिसमें twenty four lakh ninety thousand आपसे फीस ली जा रही है। ई एन टी की बात करते हो तो ninety lakh per year fees आपसे ली जा रही है। रिस्पिरेटरी मेडिसिन thirty two lakh ninety thousand, इसमें टू सीट्स अवेलेबल है। और देन हमारी नेक्स्ट जो ब्रांच आती है वो हमारी ऑप्थल आती है, टू सीट्स अवेलेबल है इसमें भी, उसकी जो फीस आपसे ली जा रही है वो थर्टी लाख पर ईयर आपसे फीस ली जा रही है। एनेस्थीसिया की बात करते हैं तो फोर सीट्स अवेलेबल है, सिक्सटीन लाख पर ईयर आपसे फीस ली जा रही है। पीडिया की बात करते हैं तो टू सीट्स अवेलेबल है, thirty three lakh ninety thousand per year आपसे फीस ली जा रही है। बाकी जो नॉन क्लिनिकल ब्रांचेज हैं, कम्युनिटी मेडिसिन फोर सीट्स अवेलेबल है, वन लाख फीस ली जा रही है। पैथोलॉजी टू सीट्स अवेलेबल है, एट लाख पर ईयर फीस आपसे ली जा रही है। बाकी जितनी ब्रांचेज हैं आपकी anatomy, biochemistry, physiology, microbiology, pharmacology, इनके one year, one one lakh per year fees आपसे ली जा रही है। हॉस्टल की बात करते हैं तो थ्री लाख पर ईयर इसका कॉलेज का हॉस्टल है, नॉन एसी रूम है, डबल ऑक्यूपेंसी के साथ आपका हॉस्टल मैंडेटरी क्लिनिकल ब्रांच के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। फूडिंग लॉजिंग थ्री लैक्स में इंक्लूड है और आपके थ्री लाख सिक्योरिटी मनी आपसे वन टाइम लिया जाता है स्टार्टिंग में, जो कि आपका रिफंडेबल होता है लास्ट ईयर में। तो ये सारी चीज़ें हैं आपकी जो उत्तर प्रदेश की जो पब्लिश करी गई कैरियर मेडिकल मेडिकल कॉलेज के द्वारा। बाकी मिसलिनियस चार्जेस की मैं बात करता हूँ, वो आपकी यूपी डीजीएमई के ऑफिशियल वेबसाइट पे पब्लिश किया जाता है, तभी आपका पता चलता है कि कितना फिक्स्ड मिसलिनियस चार्जेस कॉलेज आपसे ले सकता है। वो एज सून एज जैसे कि आपकी कैरियर मेडिकल की फीस स्ट्रक्चर आ गई तो यूपी डीजीएमई के द्वारा बाकी जितने भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है उन सबकी फीस स्ट्रक्चर भी बहुत जल्दी प्रोवाइड होते हुए आपको दिखाई देगी। बहुत ज़्यादा कल या परसों में आपका फीस स्ट्रक्चर पब्लिश हो सकता है और साथ ही साथ आपके रजिस्ट्रेशन पोर्टल कब से यूपी का खुला है, क्योंकि नॉर्थ साइड के स्टेट के लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स वेट करते हैं कि कब क्या रजिस्ट्रेशन खुलेगा ताकि हम रजिस्ट्रेशन कर सकें और जल्दी से जल्दी अपनी सीट ग्रैब कर सकें। तो जो भी कोई फर्दर अपडेट्स होता है उत्तर प्रदेश के द्वारा वो भी हम आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड कराएंगे। साथ ही साथ एक बहुत इशू क्रिएट हो रहा है एमपी स्टेट के स्टूडेंट के लिए, मैं अगर बात करता हूँ जिसमें उनको एक एफिडेविट के लिए बात करता हूँ, अगर counseling जो बच्चे रजिस्ट्रेशन कर रहे होंगे उनके लिए एक एफिडेविट का ऑप्शन आ रहा है उनके पास कि affidavit of not being domicile of state other than MP and have not taken advantage of domicile of other state. इसका क्या फॉर्मेट होने वाला है, कैसे क्या हम लोग पोस्ट करें, कोई फर्दर अपडेट्स उनको नहीं मिल रहा है। तो उन स्टूडेंट्स के लिए मैं बता दूं, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट अलग होता है और आपका एफिडेविट अलग होता है। इसके अगर फॉर्मेट की अगर मैं बात करता हूं तो मैं अपने Telegram Channel पे इसका फॉर्मेट पोस्ट कर दूंगा। आप हमारे टेलीग्राम के जो ऑफिशियल चैनल है उस पर जाके आप चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि हमने दो चैनल बना के रखे हैं, ठीक है। आप जो ऑफिशियल चैनल उसमें मैं सारी चीज़ें डालता रहता हूँ, Discussion Group में फिर भी मैं सारी चीज़ें नहीं डाल पाता हूँ, लेकिन आप हमारा जो मेन चैनल है उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं सारे पोस्ट वहाँ पर करता रहता हूँ। आपका ये एफिडेविट वाला जो सीन है उसका फॉर्मेट वो भी मैं वहाँ पर पोस्ट कर दूंगा, वहाँ से जाके आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड हो जाएंगी। तो ये अब तक का अपडेट है, चाहे कर्नाटका स्टेट की बात करें या उत्तर प्रदेश की बात करें या एमपी स्टेट के बारे में बात करें। इसके अलावा कोई फर्दर अपडेट्स हो के लिए आप हमारा Telegram Channel और साथ ही साथ यूट्यूब चैनल जरूर ज्वाइन करके रखिए, क्योंकि अब धीरे धीरे counseling अपने फ्लो में आती हुई दिखाई देगी। एक हफ्ते के अंदर सारे चीज़ें बहुत ही फास्ट फॉरवर्ड मोड पे आपकी स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि जितना आराम करना था अब आप लोग कर चुके हैं, अब आपकी counseling की बारी है। तो जो भी फर्दर अपडेट्स हैं उसके लिए आपको हमारे चैनल जरूर ज्वाइन करके रखना चाहिए, क्योंकि अपडेट्स रहेंगे आपको सबसे पहले हमारे चैनल पे मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल।